akola 24 news, एक कदम भ्रष्टाचार के खिलाफ।
अकोला पश्चिम विधानसभा चुनाव को जीतकर साजिद खान पठान ने ऐतिहासिक जीत बनाई। 20 नवंबर को हुए विधानसभा चुनाव के बाद 23 नवंबर को महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के नतीजे सामने आए हैं, जिसमें अकोला पश्चिम से छह बार से भाजपा की जीत हासिल करने वाले भाजपा के गढ़ को इस बार कांग्रेस के उम्मीदवार साजिद खान पठान ने जीतकर यह सीट हासिल कर ली है। आपको बता दें कि कई वर्षों से भाजपा का गढ़ माने जाने वाले अकोला पश्चिम विधानसभा चुनाव को इस बार साजिद खान पठान ने जीतकर कांग्रेस की झोली में डाल दिया है। इस ऐतिहासिक जीत के बाद कांग्रेस में खुशी की लहर देखने को मिल रही है। बता दें कि उन्नीस सौ पंचानवे से भाजपा अकोला पश्चिम में लगातार जीत हासिल कर रही थी। छह बार से लगातार भाजपा का यह दबदबा था, किंतु इस बार अकोला पश्चिम की जनता ने भाजपा को नकारते हुए इस बार कांग्रेस के साजिद खान पठान को जिताया, जिसके कारण पश्चिम में साजिद खान पठान की जीत से पश्चिमी क्षेत्र में नागरिकों में उत्साह देखने को मिल रहा है। महाविकास अघाड़ी के कार्यकर्ता, नेता व परिसर के नागरिकों ने फटाके फोड़कर जश्न मनाया। पिछले विधानसभा चुनाव में साजिद खान पठान को भाजपा के स्वर्गीय गोवर्धन शर्मा को कड़ी टक्कर देने के बाद हार का सामना करना पड़ा था, किंतु इस बार फिर से कांग्रेस ने साजिद खान पठान पर भरोसा जताते हुए उन्हें चुनाव में उतारा और साजिद खान पठान कांग्रेस की उम्मीदों पर खरे उतरे। इस चुनाव में साजिद खान पठान को सत्यासी हजार आठ सौ चौवन वोट मिले, जबकि भाजपा उम्मीदवार विजय अग्रवाल ने छियासी हजार तीन सौ चौहत्तर वोट लिए। वहीं तीसरे नंबर पर हरीश अलीम चंदानी ने इक्कीस हजार एक सौ तिरसठ वोट हासिल किए हैं। लगभग 1480 वोटों से कांग्रेस के उम्मीदवार साजिद खान पठान ने जीत हासिल की है। साजिद खान पठान की इस जीत पर अकोला पश्चिम में खुशी की लहर देखने को मिल रही है, जिसको देखते हुए महाविकास अघाड़ी के सभी नेता, कार्यकर्ता व परिसर के नागरिकों ने फटाके फोड़कर जीत का जश्न मनाया है।
हर हर क्षेत्र में आपको लीड दिखाई दी, ऐसा कुछ पर्टिकुलर ऐसा एरिया नहीं था जहां पर रही, तो इस मामले में मतलब महाविकास आघाड़ी की पूरी जीत के बारे में क्या कहेंगे?
नहीं, वो जो राहुल जी का नारा था कि नफरत के माहौल में मोहब्बत की दुकान आज खुल गई अकोला में, और भारतीय जनता पार्टी के जातिवाद के एजेंडे के ऊपर हिंदू मुस्लिमों ने जोर के तमाशा लगाया और एक सेकुलर पार्टी के एक सेकुलर आदमी को चुनकर दिया। मैं तमाम मेरे वोटरों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने जात पात को बाजू में रख के विकास के नाम पे वोट दिया।
अकोला अकोला शहर का जो विकास है वो किस प्रकार से उसको आगे बढ़ाएंगे आप?
अकोला शहर की पब्लिक को और क्या आह्वान करना चाहेंगे आप?
अकोला शहर का विकास जो रुका हुआ है, मुझे पता है कहाँ रुका हुआ है और मुझे पता है कि कहाँ से शुरुआत करनी है। आने वाले दिनों के अंदर आपको अकोले का विकास भी दिखेगा और सबसे बड़ी बात तो इस शहर का जातिवाद भी खत्म होगा।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।